नमस्कार, मैं future guru NAINESHJOSHI आपका स्वागत करता हूं। कई बार हम देखते हैं पति पत्नी में कलेश होता है, देवरानी जेठानी में कलेश होता है, सास बहू में भी कलेश होता है। तो यह जो मंत्र है इसको करने से आपके घर पे शांति बनी रहेगी। ओम नमः शक्ति स्वरूपाय मम गृहे शांति कुरु कुरु स्वाहा। यदि यह मंत्र 41 दिन आप 11 माला जाप करते हो और रुद्राक्ष की माला ली जाप करिएगा, निश्चिंत आपके घर पे शांति बनेगी। और विशेषतः आपके घर के ईस्ट wall पे आप शिव परिवार की तस्वीर जरूर लगाएं, जिससे आपके घर परिवार में शांति का माहौल बना रहेगा। यदि आप घर के चारों कोनों में जब भी आप पूजा करते हो उसके पश्चात शंख जरूर बजाएं, जिससे विशेषतः आपके घर पे शांति बनी रहेगी। घर परिवार के सदस्यों में शांति बने रहने के लिए यह उपाय बहुत ही लाभदायी रहेंगे। और यदि आप अपने घर पे शिव जी की पूजा करने के पश्चात, शिवलिंग का अभिषेक करने के पश्चात जो अभिषेक का पानी होता है वो घर के चारों कोनों में और विशेषतः द्वार के ऊपर छींटा करते हो तो आपके घर में शांति बनी रहेगी। नमस्कार।